हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका EXAM NEWS BY-JK में। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के डिमांड पे Bihar Police driver ka cut off जो है दोस्तों लेकर के आ गए हैं। आप लोगों को हम इस वीडियो में जो दोस्तों Bihar Police driver का सटीक कट ऑफ बताने वाले हैं जो दोस्तों। साथ ही में दोस्तों हम आप लोगों को बताएंगे कि इस Bihar Police driver जो कि 1722 पोस्ट के लिए जो वैकेंसी निकली थी उसमें कितने स्टूडेंट ने परीक्षा दिया है, क्या क्वेश्चन जो आउट होने का जो अफवाह था, क्या क्वेश्चन आउट हुए थे, अगर क्वेश्चन आउट हुए भी थे तो क्या कट ऑफ जाने वाले हैं दोस्तों, ये सारी चीज़ें जो है हम आप लोगों को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो जो है हमारे चैनल पे आते रहते हैं। तो अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर हमारा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें दोस्तों, तथा ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर करें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम लोगों कि Bihar Police driver का सटीक कट ऑफ क्या रहने वाला है और इसमें कितने स्टूडेंट ने भाग लिया था। तो चलिए देखते हैं हम लोग सारी चीज़ें प्रूफ के साथ। तो अगर बात करें दोस्तों Bihar Police driver की कट ऑफ की, तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसके कुल पोस्ट थी। तो इसके कुल पोस्ट जो है दोस्तों, इसकी कुल पोस्ट थी 1722 पोस्ट, आप लोग जानते हैं। और 1722 पोस्ट पे 5 गुना वैकेंसी जो है, 5 गुने कैंडिडेट को जो दोस्तों बुलाया जाना है। तो कुल इसमें जो रिजल्ट आने वाले हैं वो लगभग 8600 प्लस जो है रिजल्ट इस वैकेंसी में दिए जाने हैं। तो 8600 प्लस जो है दोस्तों आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है, 8600 से कुछ अधिक कैंडिडेटों का जो है रिजल्ट आएगा। अब अगर बात करें कि इस वैकेंसी में कुल कित-, कितने विद्यार्थी ने फॉर्म भरा था पहले, तो फॉर्म लगभग 50,000 फॉर्म भरे गए थे, आप लोग जानते हैं। और भाग जो लिए थे अभ्यर्थी दोस्तों, कुल परीक्षा देने वाले जो अभ्यर्थी थे, कुल 36,000 अभ्यर्थी के करीब जो है इस परीक्षा में भाग लिए थे। परीक्षा जो है 36,000 कैंडिडेट के द्वारा ही लगभग दिया गया था। तो अगर बात करें दोस्तों तो 36,000 कैंडिडेट में 8600 जो कैंडिडेट का है वह रिजल्ट आना है और उन लोगों का फिजिकल होना है। तो जो दोस्तों इस एग्जाम से रिलेटेड Bihar Police driver का जो एग्जाम था, इससे रिलेटेड कई सारे अफवाहें उड़ाई गई दोस्तों कि इसके क्वेश्चन लीक हुए थे। तो दोस्तों अगर क्वेश्चन लीक होने की अफवाह अगर सच भी हुई, अगर क्वेश्चन कुछ लीक हुए भी थे, तो अगर आप लोगों को बाहर क्वेश्चन अगर मिल भी जाते हैं व्हाट्सएप के थ्रू, तो आप लोग अगर एग्जाम में चले भी जाते दोस्तों, तो 80 से 90 क्वेश्चन करते करते आप लोगों को बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है। तो दोस्तों ज़्यादा क्वेश्चन आप याद करके अंदर नहीं ले जा सकते हैं, तो 80 से 90 क्वेश्चन आप अधिकतम बना सकते हैं अगर क्वेश्चन आप आपके पास आ भी गया आउट होकर के फिर भी। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूं कि क्वेश्चन आउट हुए ही थे, लेकिन अगर कह रहा हूं कि कुछ कुछ सेंटर पर अगर आउट हुए भी थे, कुछ कुछ कैंडिडेट के पास अगर क्वेश्चन पहुंचे भी थे, फिर भी वो ज़्यादा से ज़्यादा 80 से 90 क्वेश्चन जो है वह बना पाए होंगे। और बात करें दोस्तों तो इस एग्जाम में जो है वह निगेटिव मार्किंग नहीं था, ये आप लोग जानते हैं। तो इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं था, इसी कारण से भी थोड़ा सा इसका कटअप जो है दोस्तों वह थोड़ा सा हाई जाने वाला है। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि क्या सटीक कट ऑफ रहने वाला है। तो सारे हम लोग जो दोस्तों बात करते हैं कि कट ऑफ क्या रहने वाला है, तो आइए हम लोग कैटेगरी वाइज देखते हैं कि किन कैटेगरी का कितना कट ऑफ है। और अगर आप उस कट ऑफ को क्रॉस पा, कर पा रहे हैं दोस्तों तो आप लोग फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दीजिए। आप लोगों का फिजिकल जो है वह गर्दनी बाग में लिया जाना है और उसके बाद फिजिकल में जो जो कैंडिडेट पास होंगे उन्हें फिर ड्राइविंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और फिर उनका मेरिट लिस्ट जो है वह जारी किया जाएगा। तो दोस्तों चलिए हम लोग देखते हैं कि किन कैटेगरी का कितना कट ऑफ जो है वह जाने वाला है। तो चलिए देखते हैं हम सारी चीज़ों को। तो दोस्तों अगर देख सकते हैं आप कि अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं और अगर आप मेल कैंडिडेट हैं जनरल के, और अगर आपके बहत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन अगर आपके सही हो रहे हैं, मैं क्वेश्चन का बात कर रहा हूं दोस्तों, तो अगर आप बहत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन सही करके आए हैं तो आप लोग बेशक जो है फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दो दोस्तों, और आप लोग का सिलेक्शन जो है वह होने वाला है। वहीं अगर जनरल के फीमेल कैंडिडेट हैं आप और अगर आप अड़तालीस से बावन क्वेश्चन के बीच में सही करके आए हैं तो आप लोग जो है फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दें। वहीं अगर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की बात करें दोस्तों, तो अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं और अगर आप मेल कैंडिडेट हैं और अगर आपका जो मार्क्स है वह छियासठ से इकहत्तर क्वेश्चन अगर आप सही बना करके आए हैं, छियासठ से इकहत्तर क्वेश्चन के बीच में आपका सही हो रहा है, तो आप लोग जो है फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दें। वहीं ईडब्ल्यूएस फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो उनका बयालीस से सैंतालीस क्वेश्चन अगर सही हो रहा है तो अभी अपने फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर अगले जो है हम लोग कैटेगरी की बात करें तो अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हो दोस्तों और ओबीसी मेल कैंडिडेट हैं और अगर आपका उनहत्तर से तिहत्तर क्वेश्चन के बीच में सही हो रहा है तो आप जो है फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं। बेशक जो है दोस्तों कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाने वाला है क्योंकि इसमें निगेटिव मार्किंग भी नहीं था, नो निगेटिव मार्किंग था, और साथ ही में कुछ क्वेश्चन वायरल होने की जो खबर थे वह कुछ कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत क्वेश्चन तो वायरल हुआ ही था। तो दोस्तों आप लोग अगर ओबीसी मेल कैंडिडेट हैं और अगर आप लोगों का उनहत्तर से तिहत्तर क्वेश्चन सही हो रहा है तो आप लोग फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर ओबीसी मेल कैंडिडेट हैं आप, तो अगर आपका चौवालीस से उनचास क्वेश्चन के बीच में सही हो रहा है तो आप लोग फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर ईबीसी की बात करें दोस्तों तो ईबीसी के मेल कैंडिडेट का जो कट ऑफ रहने वाला है वह छियासठ से अड़सठ क्वेश्चन के बीच में, सॉरी दोस्तों चौंसठ से अड़सठ क्वेश्चन के बीच में रहने वाला है। तो चौंसठ से अड़सठ क्वेश्चन अगर आप लोग का सही हो रहा है तो आप लोग फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं। वहीं ईडब्ल्यूएस ईबीसी फीमेल कैंडिडेट अगर आपका चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन सही हो रहा है तो आप लोग भी फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर अगले कैटेगरी की बात करें दोस्तों तो अगर आप लोग जो हैं वह एससी कैटेगरी में आते हैं और अगर आप मेल कैंडिडेट हैं और अगर आपका चौवन से उनसठ क्वेश्चन के बीच में सही हो रहा है तो आप लोग फिजिकल की तैयारी जो है शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर एससी फीमेल कैंडिडेट हैं और बत्तीस से सैंतीस क्वेश्चन अगर आप सही करके आए हैं दोस्तों तो आप लोग जो है फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर एसटी कैंडिडेट हैं आप और मेल कैंडिडेट हैं, अगर आपका अंठावन से बासठ क्वेश्चन के बीच में सही हो रहा है तो आप लोग फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं। वहीं अगर एसटी के फीमेल कैंडिडेट हैं आप, अगर चौंतीस से उनचालीस क्वेश्चन के बीच में आप लोगों का सही हो रहा है तो आप लोग फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों कटअप जो है बेसिकली थोड़ा बहुत हाई तो जाना ही है, क्योंकि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है और इसके बाद आप लोगों का फिजिकल होना है। तो अगर आप अपने कटअप को क्रॉस कर पा रहे हैं तो आप लोग फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दें। उसके बाद आप लोगों का ड्राइविंग टेस्ट लिया जाना है। क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट भाग ले लिए हैं जो ड्राइविंग क्षेत्र से उतना मतलब नहीं रखते हैं, सिर्फ ड्राइविंग लाइसेंस उनके पास है और वो पढ़ने वाली कैंडिडेट हैं, और फिर भी कई सारे कैंडिडेटों ने इसमें भाग लिया है। तो बेशक थोड़ा सा कटअप जो है वह हाई जाने वाला है, तो ज़्यादा भी हाई जाने वाला नहीं है दोस्तों। अगर आप लोगों के इतना के बीच में आ रहा है आप लोगों का कटअप, तो आप लोग जो बेशक फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो जो है इस चैनल पे आते रहता है। तो अगर आप लोग अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि इसी तरह का पल पल के अपडेट जो है आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।